ईश्वर-शक्ति का आदि स्रोत। ईश्वर हमारे जीवन तथा कर्म का आदि स्रोत है। हमारे हृदय मंदिर में प्रकाश करने वाला तेज पुंज है। हमारे जीवन का प्राण और श्वास है। ईश्वरीय आशा विहीन व्यक्ति उस सूखी पत्ती की तरह है जो विपरीत हवा में यत्र तत्र मारी मारी फिरती है। निराशा और वेदनाएं उसे एक ओर खींचती हैं तो व्यर्थ के प्रलोभन, लोभ, अतृप्ति दूसरी विपरीत दिशा में आकर्षित करती हैं। मैं ईश्वर के तेज की एक रश्मि हूं। ईश्वरीय सत्ता में मुझे अंततः विलीन हो जाना है। मैं जहां से जन्मा हूं वहीं पहुंच जाऊंगा। मेरी आत्मा सत्यचित्त आनंद स्वरूप परमेश्वर का अंश है। मुझ में मेरे प्रभु के गुण ही प्रकाशित हो सकते हैं। अनीति, अन्याय, अनर्थ से मेरा कोई संबंध नहीं। ऐसी आस्तिक भावना मन प्राण में संचित रखने वाला व्यक्ति सदा सर्वदा कमल के समान प्रफुल्लित रहता है। संकट में, विपदा में, निराशा के अवसरों पर दैवी सत्ता से तादात्म्य आपको वो अंतर्बल देगा जिसके द्वारा आप आंतरिक शक्ति पाते रहेंगे। ईश्वर-शक्ति का आदि स्रोत है। उससे हमारी आत्मा को सहन शक्ति प्राप्त होती है। इस अंतर्बल से व्यक्ति सब परिस्थितियों में बाह्य जगत के संकटों से सुरक्षित रहता है। ईश्वर की सद योजनाओं में अपने विश्वास को निरंतर बढ़ाते चलिए। पूजन, जप, भजन, संध्या तथा नाना साधनाएं आपको सदा दैवी तत्व से जोड़े रखती हैं। अखंड ज्योति, नवंबर उन्नीस सौ तिरपन, पृष्ठ चौबीस। हमारे YouTube channel shantikunj video Gayatri Pariwar को Subscribe करें एवं Bell आइकन जरूर दबाएं ताकि Gayatri Pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।